मैम, जिस तरह साथ अंडरी समी और हम खड़े, सर पे ऐलिगेशन उलग रहे हैं, क्या कुछ बोलना चाहेंगे? मुझे ऐसा लगता है, यह सारे ऐलिगेशन पेसलिस है, इसके साथ हमने बहुत सारे प्रूफ अलरी हम दे चुके हैं, और यह हमको देनी की भी ज़रुवत नहीं थी, क्यूंकि यह उन्होंने कोर्ट में नहीं लगाए है, अलिगेशन ट्विटर पे लगाए है, एक सोशल और ऐसे डॉकुमेंट्स रोज बन सकते हैं, कोई भी इंटरनेट से प्रिंट कर सकते हैं, जिस तरह बसूली कारा है, उस पे आपका क्या बोला है, कभी दुबई का नाम आ रहा है सामने, कभी मॉल्दिप का नाम आ रहा है सामने, नहीं मुझे ऐसा लगता है कि एक्स्टॉ अगर चार्जस कोई लगा रहा है, तो उसके साथ में कोई प्रूफ भी पेश कीजे, कोई electronic proof हो, कोई message हो, कोई Samir Vankhari का कोई recording हो, कुछ तो हो, सिर्फ हम ऐसे नहीं बोल सेंगें, तो वैसे भी मैं भी बोल सकते हूं, उसने एक्स्टॉर्शन किया, उसने एक्स्टॉर्श मतलब अगर फोट में जाएगा ये केस, तो किस तरह से हारिश लोगा है, Samir जी कभी भी विजिलन से डरे नहीं है, उन्होंने जो भी ओनेस्टी से काम किया है, वो लोगों के सामने पेश किया है, उनको बार-बार सरकार ने मेडल्स दे के प्रिस्कृत भी किया है, तो किया ये केस, तो वो खारीश को पाएगा, या फिर नहीं, जिस तरह से आप लड़ेंगी, नहीं लड़ेंगी, क्या खाएगा तो वो ही मैं बोलना चाती हूँ, सॉरी, कि वो बिल्कुल भी विजिलन से, उनको कोई भी खौफ नहीं है, अगर कोई इस केस का गो लोग एक्स टेक लेरा चाहेंगी, समीर वानखेडे, जिस हिसाब से अपना रिलिजिन प्रूफ करने के लिए हम लोग उनकी दॉक्यमेंट दिखा रहे हैं, यह भी बहुत ही दर्दनाक और बहुत ही शर्मिंदगी बाला है, क्यूंकि वो एक छोटी जाती से आते हैं, क्यूंकि वो एक चीज का अभिमान है कि उनकी फादर हिंदू है, उनकी यह चीज का भी अभिमान है कि उनकी मदर मुस्लिम है, वो एक सेक्यूलर बंदा है, उसके पैर खीचने की कोशिश ना करें, उसके रिलिजिन के सारे डॉक्यमेंट उनकी पेश किये है, यूपी असी ने अगर उनको जॉब पे रखा है, तो डेफिनिटली उनकी पूरी जाच की गई है, तभी वो उस पॉजिशन पे है, तो इस चीज को चैलेंज करना है, इसका मतलब अपने सिस्टम को चैलेंज करने जैसा है, इतने बड़े उसके चैलेंज करना है, और बहुत सारे आरोप को लगाना, क्य कुछ आपको लगता है कि इतने आरोप क्यों लग रहे हैं? यह अनुप लग रहा है कि वो कुछ पैसे लिए है, इस तरह के उसके क्या भी बोलागा है? मैं पहली क्लियर कर चुकी हूँ, कि Samir Vaan Khede की जो चल रहा है, इसके उपर अल्रेड़ी सिस्टम ने कहा है कि उसके उपर जांच होगी, समीर Vaan Khede कभी भी चांच से बैक आउट नहीं किया है, और अगर एक्स्टॉर्शन का कोई प्रूफ है उनके पास, तो वो सामने आये और वो कोट में साधर करें वो, यह नहीं कि हम ट्विटर पे डाल देंगे, क्या प्रूफ है? उनका कुछ लिखित है, समीर Vaan Khede में किदर बयान दिया है, उनका कुछ voice recording है, कुछ phone recording है, कुछ WhatsApp chat है, बताइए, कुछ नहीं मिलेगा, I know my husband, thank you, thank you.